Hello friends, मैं आपिन परशाद आप सभी का स्वागत करता हमारे चैनल नोलेज शेरिंग में. आज हम इस वीडियो में डिसक्स करेंगे ट्रैंस्पोस के बारे में. सब्सक्राइब हमारे पास एक ये टेबल दिया हुआ है और इस टेबल में आप देख रहे हैं सब्सक्राइब टेबल लोलतु आपको में आपको लिए आपिन पास सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब कोवा आपको दिया हुआ है. चाहिब हम इसकाइब अच्छा ट्रैंस्पोस करींगें, आप मैंस, कर लिया फिर हम इसको कॉपी कर लेते हैं फिर किसी भी एक सेल को हम सेलेट करते हैं वहाँ पर हम माउस पर राइट क्लिक करेंगे उसके बाद आप देखिए हाँ पेस्ट स्पेशल है तो इस पेस्ट स्पेशल कॉप क्लिक कीजिए उसके बाद यहाँ नीचे में देखेंगे एक transpose option इसे अब select कर लिजे और okay कर दीजे तो आप देखिए आपका ये जो table था जो original table है जहाँ पर आपके पास two rows and 13 columns थे उसका जब हमने transpose किया तो आप देखेंगे ये जो table हमारी आई यहाँ पर आप देखिए 13 rows and two columns है तो ये जो two rows 13 columns था वो convert होगी आपका 13 rows and two columns तो ये एक तरीका हुआ एक और तरीका है जो कि transpose function की मायद से हम कर सकते है ठीक है तो उसे हम देखते है अगर हम rows को columns में convert करना चाहते है और columns को rows में convert करना चाहते using transpose function तो हमें ये दिमाग में रखना होगा जो transpose function is used only in array formulas तो अगर आपको array formula के बारे में नहीं बता है तो आप हमारे previous इस वीडियो को देख सकते हैं जहां पर हमने array formula को बार में discuss किया है इसकी link में description section में attach करती है देखे हमारे पास यह जो table है which consists of two rows and 13 columns और देखेंगे यह total number of cells हमारे पास कहा है 26 आप यहां देख सकते हैं नीचे में count 26 हो कर रहा है तो total cells हमारे पास कहा है 26 है और यह 26 cells है in a form of a table which is which consists of two rows and 13 columns इसे हमें क्या करना है transpose करना है with the help of transpose function that is two rows and 13 columns को में 13 rows and two columns में करवाट करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना है 26 cells को select करना होगा in a form of a table which consists of 13 rows and 2 columns देखेंगे आपर 13 rows and 2 columns select हो चुका है total number of cells हमारे पास कहा है 26 फिर हम क्या करेंगे formula बार पे गए हम transpose लिखें यहां पर ठीक है यहां पूछरा आप से array तो इस array के लिए हम क्या करेंगे यह पूरा range को select कर लेंगे ठीक है इस range को हमने select कर लिया bracket हमने close किया then since since it's an array formula तो हमें क्या करना हो control shift and enter एक साथ प्रेस करनी होगी तो देखेंगे अब यह क्या होगी है table के form में convert हो गया which consists of 13 rows and two columns 13 rows and two columns हो किया और का देखें टोटल नंबर और सेल्स आपके पास कितना होगी 26 ठीक है तो देखें अब हम इस पर कुछ important चीज समझते हैं देखें अगर यह हम टेबल में कुछ changes करेंगे पर इस जो आइदीप के marks जो 90 इसको में अगर 88 कर देता हूं देखें आपका सो कर यह है you can change a part of an array हमने देखा था प्रीबिए स्यूदियो में अरे फार्मला को बार में डिसक्स के रहे हैं देखें यह जो पूरा हमारा टेबल है ठीक है इस पार्ट में आरे तो आप अगर इस टेबल में को चेंज करना चाहिए तो चेंज नहीं होगा इसके लिए आपको पूर 94 हो गया यहां पर गि 94 अजय कंच्छ आपको रिफ्ट करना बट वही चेंज आपका दिखिए का यह जो टेबल था जहां पर हम ने क्या किया था कि इस टेबल को कॉपी किया था था चर्फिर यह बाद यह पर हमने प्ने में प्रेस्ट स्पेषर अप्शन में प्रम ने यह तो यह जो दोनों difference आपने देख लिया है तरीके से करने पर आपका क्या होगा और इस तरीके से करने पर transpose function के मदद से अगर आप करेंगे तो फिर क्या changes होगी तो इसकी साथ दोस्तों हमारे यह video end होता है नेक्स टूडियो में कुछ और भी एक सेल के different functions के बारे में समझेंगे Thanks for watching